नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, KAUTILYA CLASSES में आपका हार्दिक स्वागत है, आपका हार्दिक अभिनंदन है। आज हम एक और आईटीआई वाले विद्यार्थियों के लिए नई भर्ती के बारे में बात कर रहे हैं, जो है एनवीएस की, यानी नवोदय विद्यालय की। और नवोदय विद्यालय समिति के द्वारा एक नई वैकेंसी के लिए रिक्रूटमेंट प्रोसेस किया जा रहा है। इस रिक्रूटमेंट में इलेक्ट्रीशियन की कितनी पोस्ट हैं, उस इलेक्ट्रीशियन के लिए योग्यता क्या है, उसका एग्जाम पैटर्न क्या है, ये विज्ञप्ति कब तक आएगी और इसके लिए सिलेबस क्या क्या और इसकी तैयारी कैसे होनी चाहिए, इन सभी बिंदुवार हम इसके ऊपर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहली बात तो हमारे सामने जो नोटिस है ये, ये आपको सामने दिख रहा होगा, रे, रे, जो नवोदय विद्यालय का रिक्रूटमेंट ड्राइव 2024 लिखा हुआ है। कौन सी पोस्ट है भाई? नॉन टीचिंग पोस्ट है। और नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए देखो सीटें तो काफ़ी ज़्यादा खाली है, लेकिन इतने पदों के लिए इनको परमिशन मिली हुई है कि इतने पदों पर वैकेंसी जारी होगी। और वैकेंसी जारी होगी, इस वैकेंसी जारी होगी तो इसका सिलेबस क्या है, इसका एग्जाम पैटर्न क्या है और इन सब के बारे में, इनके पदों की संख्या क्या है, इन सभी के बारे में हम आराम से वन बाय वन देख लेते हैं। सबसे पहली बात तो कि जो इसका हेडक्वार्टर ऑफिस है उत्तर प्रदेश जो है, और रीजनल ऑफिस है जो भोपाल, चंडीगढ़, हैदराबाद, जयपुर, लखनऊ, पटना, पुणे एंड शिलोंग, ये है रीजनल ऑफिस। इसके अलावा सात एनालाइज है और मोर देन 650 जवाहर नवोदय विद्यालय है जो देश में अलग-अलग स्थान पर है। अब यहाँ पर जो पोस्ट का नेम है और पोस्ट के नेम के आगे कैडर लिखा हुआ है, और हम जिसके वैकेंसी के बारे में आज बात कर रहे हैं एनवीएस में, उस पोस्ट का नाम है इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर। ये इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर है, इसका कैडर होता है जेएनवी की, जवाहर नवोदय विद्यालय, जेएनवी कैडर कहलाता है। यानी ये हेडक्वार्टर पोस्ट नहीं होती है, ये स्कूल के अंतर्गत वाली पोस्ट होती है। अब इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर होता है, इसको स्कूल के अंतर्गत इलेक्ट्रीशियन का काम करना होता है, जिसमें इंस्टॉलेशन का काम हो या मेंटेनेंस का काम हो, तो और साथ के साथ इसमें प्लम्बिंग का भी काम उसको करना होता है। स्किल टेस्ट का एग्जाम होगा। स्किल टेस्ट में इलेक्ट्रीशियन वालों को इलेक्ट्रीशियन से संबंधित सवाल पूछेंगे, किस प्रकार पूछेंगे वो भी मैं आपको आराम से इसमें बताऊंगा, ध्यान से देखना। सबसे पहली बात आती है कि जो ये कैडर की वैकेंसी है, इस वैकेंसी के बारे में पदों की संख्या कितनी है उसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। ये आपके सामने रहा electrician cum plumber, group C post 11, group C post code कितना है भाई? पोस्ट कोड 11। अब इसमें टोटल कितने पद हैं, तो टोटल आप देखेंगे इसमें 128 पद है। इस 128 पदों में से अनरिजर्व कैटेगरी के 75 है, ईडब्ल्यूएस के 12 है, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर 15 पोस्ट है, एससी के 23 पोस्ट है, एसटी के 3 पोस्ट है, और जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है और तो हैंडीकैप्ड उसके 3 पोस्ट है, हियरिंग एड वालों के 2 पोस्ट है, अदर 1 है और एक्स सर्विसमैन के हैं जो 12 पोस्ट है। इस प्रकार टोटल पोस्टों की संख्या 128 है।
पिछली बार वैकेंसी इससे बड़ी थी और बहुत सारे विद्यार्थी सेलेक्ट हुए थे, क्योंकि इसका प्रोसेस ऐसा है कि आप यदि ढंग से इलेक्ट्रीशियन पढ़ते हैं, साथ के साथ दूसरे सब्जेक्ट भी तैयारी ढंग से कर रहे हैं, तो आप इस एनवीएस के एग्जाम में सेलेक्ट हो सकते हैं। पहले रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट होगा। तो उसका प्रोसेस ऐसा होता है, तो इसके बारे में भी हम पूरा आराम से वन बाय वन चीजें जान लेते हैं। तो अब देखिएगा, ये तो हमने पदों की संख्या देखी। पदों की संख्या के बाद में हमारे पास आता है इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन से संबंधित हम बात कर लेते हैं कि इसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो हमारे पास क्या होती है। ये देखो electrician cum plumber post code कितना आ गए 11। ये इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। उससे पहले देख लो पे स्केल कितना है, लेवल टू की जॉब है और रेलवे की एलपी एंड टेक्नीशियन भी लेवल टू की जॉब है। सेम ही जॉब है, सेम ही पे मैट्रिक्स है, उन्नीस हजार नौ सौ से तिरसठ हजार दो सौ का पे मैट्रिक्स है। जो रेलवे के लोको पायलट और टेक्नीशियन का पे लेवल होता है वो सेम है। और एज लिमिट है 18 से 40 साल के बीच का विद्यार्थी कैंडिडेट कोई भी फॉर्म अप्लाई कर सकता है, लेकिन उसके ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो, यानी कि पहली बात वो टेंथ पास होना चाहिए, तो टेंथ तो पास है ही, उसके बाद उसकी आईटीआई होनी चाहिए। आईटीआई किसमें होनी चाहिए? इलेक्ट्रीशियन में या वायरमैन। आईटीआई या तो इलेक्ट्रीशियन में चाहिए या किसमें चाहिए? वायरमैन में, इसमें इसकी आईटीआई होनी चाहिए। और तीसरी कंडीशन जो फुलफिल करनी होती है कि एटलीस्ट यानी कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। और किस फील्ड में चाहिए? टीचिंग फील्ड में नहीं मांगा इन्होंने। क्या एक्सपीरियंस इन इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन या इलेक्ट्रिकल वायरिंग या इलेक्ट्रिकल प्लम्बिंग, जो वायरिंग प्लम्बिंग या इंस्टॉलेशन के अंतर्गत इसका एक्सपीरियंस वगैरह चाहिए। और एक्सपीरियंस भी कितने साल का चाहिए? दो साल का एक्सपीरियंस। कोई विद्यार्थी कहेगा सर मैं कंपनी में काम करता, वो एज ए वायरमैन करता और एज ए सुपरवाइजर कर रहा था, एज ए प्लम्बर कर रहा था, या एज ए जो मैं टेस्टिंग के अंदर काम कर रहा था, वो सारे एलो हैं, बिल्कुल वो सभी एप्लीकेबल हैं। और कोई कहेगा सर हम किसी कोई कंपनी है जो सर्विस करती थी और जैसे मान लो कोई पंखा बनाती है कंपनी और वो पंखा बनाने वाली कंपनी तो पंखा बेचती है, उसके बाद वो सर्विस का टेंडर किसी और कंपनी को देती है, हम उस कंपनी के अंदर सर्विस का काम करते थे, तो क्या हमारा एक्सपीरियंस माना जाएगा? बिल्कुल माना जाएगा। बस आपको वहाँ से एक्सपीरियंस लेटर लेना पड़ेगा जहाँ आपने काम किया, क्या हमने आपके इंस्टॉलेशन में या आपके मेंटेनेंस में या आपकी वायरिंग में या प्लम्बिंग में हमने या टेस्टिंग में या सुपरविजन में ये काम किया है, तो उसके एक्सपीरियंस चाहिएगा, वो एक्सपीरियंस आपके अलाउ होता है। क्लियर? डिजायरेबल क्या होता है?
ये तो जरूरी है। Two year experience in maintenance of electrical appliances, ये कह रहा है कि जो इलेक्ट्रिकल में इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज का मेंटेनेंस करता है वो सबसे ज़्यादा डिजायरेबल में माना जाता है। जैसे मेंटेनेंस के बारे में मैंने बताया ना, पंखे के जो सर्विस कर रहे हैं, जैसे एसी की सर्विस कर रहा है, जैसे कोई आपके फ्रिज की सर्विस कर रहा है, ये मेंटेनेंस कर रहा है। इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज ये घरेलू उपकरण है, इनकी जो मेंटेनेंस कर रहा है वो सबसे उचित माना जाता है। यानी आपको दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ऐसा नहीं ये दो और ये दो अलग अलग नहीं है, दो साल का आपको क्या चाहिएगा, एक्सपीरियंस। क्लियर? चलो भाई ये भी बात हो गई आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर। अब हमारे पास आपको कोई दिक्कत नहीं रही होगी। एक मिनट भाई, और एज के बारे में तो अपनी बात हो ही चुकी है कि चालीस साल तक है। और इन्होंने ये बताया कि कौन से कौन से शहर में एग्जाम होंगे आपके, जैसे आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम में एग्जाम होंगे, आंध्र प्रदेश विजयवाड़ा, गुंटूर में, इस प्रकार होंगे। तो अलग-अलग आप स्टेट के, जिस स्टेट के बिहार है तो बिहार में कहाँ कहाँ, पटना, गया, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, चंडीगढ़ में, छत्तीसगढ़ में, दिल्ली में, गोवा में, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, उदयपुर, राजस्थान में होंगे, पंजाब में कहाँ पर होंगे, यूपी में कहाँ पर होंगे, ये सब कुछ आप अपने राज्य के अकॉर्डिंग देख सकते हैं कौन से शहर में एग्जाम होगा, ताकि आप फॉर्म भरते समय इस चीज़ को ध्यान में रख सको। ठीक है भाई। इसके बाद में हमारे पास ये आता है इसका syllabus for the post of electrician cum plumber की। अब इस पोस्ट के लिए हमारे एग्जाम पेपर है वो कैसा होता है, इसके बारे में एक छोटी सी बात ध्यान से देख लेना कि आपके परीक्षा में रीजनिंग एबिलिटी आएगी। रीजनिंग कितने नंबर की है, पंद्रह नंबर की, और पंद्रह क्वेश्चन है, ठीक है भाई। और जीके आएगा आपके पास पंद्रह अंक का, पंद्रह क्वेश्चन, ये भी ठीक है। और language competency test general English and general Hindi fifteen mark each subject. देखो पंद्रह नंबर की हिंदी आएगी, पंद्रह नंबर की इंग्लिश आएगी, दोनों ईच सब्जेक्ट आएगा, ये भी आपको ठीक है। और स्पेसिफिक नॉलेज जो ट्रेड का वो साठ नंबर का, टोटल कितना नंबर का होगा, एक सौ बीस नंबर का। अब जैसे मैं बात करूं यूपीपीसीएल वाला बच्चा है, उसके हिंदी भी है, उसके सिलेबस में इंग्लिश भी है, उसके रीजनिंग भी है, उसके जीके भी है और उसके ट्रेड भी है। यूपीपीसीएल वाला जो सिलेबस है वही सिलेबस आपका यहाँ काम आना है। क्या सर बीएसपीएसएल वालों के लिए जो बीएसपीएसएल का सिलेबस है वही सिलेबस यहाँ काम आएगा, कोई नया नहीं है। कहा अक्सर हम बात करते हैं लोको पायलट की, तो लोको पायलट वाले विद्यार्थियों के लिए लोको पायलट में हिंदी और इंग्लिश का आपको अलग से पढ़ना पड़ता है, बाकी सिलेबस आपका सेम मैच करता है। तो लगभग तो आपके जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे बीएसपीएसएल की कर रहे हो, चाहे यूपीपीसीएल की कर रहे हो, इन सभी का सिलेबस आपका लगभग तो पूरा का पूरा मैच करता है और वही सिलेबस आप पढ़ेंगे तो आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होने वाली। क्लियर?
तो ये इसके अंदर मैंने आपको पूरी बात बता दी है कि पंद्रह नंबर की रीजनिंग आएगी, पंद्रह नंबर की जीके, तीस नंबर है जिसको पंद्रह नंबर की हिंदी और पंद्रह नंबर की इंग्लिश हो जाएगी, और उसके बाद साठ नंबर का है जो जीके आ जाएगा। टोटल कितने नंबर का आएगा? टोटल आएगा हमारे पास 120 नंबर का पेपर होगा। 120 नंबर का पेपर कितने समय के लिए होगा? ढाई घंटे का। तो क्या हम एग्जाम देते ही हमारा जो फाइनल रिजल्ट आ जाएगा? नहीं, एग्जाम देने के बाद में आपका ये एग्जाम है वो स्टेज फर्स्ट है। एग्जाम कौन सा? Stage first. इसमें आप पास हो जाएंगे तो फिर आपका स्टेज सेकंड ट्रेड टेस्ट होगा। ट्रेड टेस्ट को भी पास करना जरूरी है। ट्रेड टेस्ट होता है गो और नो गो बेसिस, पास या फेल के आधार पर होता है, तो उसको भी आपको पास करना अनिवार्य होता है ट्रेड टेस्ट को। ट्रेड टेस्ट में कैसे सवाल पूछे जाते हैं? कहता भाई ये पंखा गड़बड़ है, इसको सही करो। तो आपको देख कि आप इस पंखे में बताओ क्या क्या गड़बड़ी है, आप बताइए इस बल्ब में क्या गड़बड़ी है, बताइए आपने मल्टीमीटर से कैसे चेक करोगे कंटिन्यूटी, यानी कि जो प्रैक्टिकली नॉलेज या प्रैक्टिकली अप्रोच होती है उसके बारे में, और विशेष रूप से इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज जो घरेलू उपकरण है, हीटर है चाहे रेफ्रिजरेटर है, यानी कि घरेलू उपकरणों से संबंधित जो प्रैक्टिकल है वो विद्युत के स्पेशल रूप से इसमें पूछे जाते हैं, तो वो आपको ध्यान रखने पड़ते हैं। क्लियर? अब इसके अलावा एक और आपके लिए जानकारी है कि फॉर्म की फीस क्या है। फॉर्म की फीस इसमें अच्छी खासी है, जितनी हम कोर्स की फीस नहीं लेते हैं उससे ज़्यादा यहाँ पर फॉर्म की फीस है ली जाती है। सभी फॉर्म आते हैं, बी एस पी एस एल में भी ज़्यादा फॉर्म फीस है, हमने आठ सौ रुपये में कोर्स करा रहे हैं, फॉर्म फीस है पंद्रह सौ रुपये, तो वो मामला है। इसमें भी फॉर्म फीस के एप्लीकेशन फीस है पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये प्रोसेसिंग फीस, टोटल हज़ार रुपये है। ये आपका इस कॉलम के अंतर्गत है क्योंकि इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर है, तो ये एक हज़ार रुपये आपको टोटल है जो लगेगी। किसके? General, E W S, O B C, non S C और एस टी के लिए टोटल लगेगी वो है पाँच सौ रुपये। क्लियर? अब आता है ये वैकेंसी कब आ सकती है? ये वैकेंसी एक महीने के भीतर भीतर आने की संभावना है। इस वैकेंसी को लेकर आपके अंदर मन में खुशी रहनी चाहिए, क्योंकि यदि आप बी एस पी एस एल की तैयारी करो तो सेम सिलेबस है, यदि आप यू पी पी एस एल की तैयारी करो तो सेम सिलेबस है, यदि आप ए एल पी की तैयारी कर रहे हो तो हिंदी और इंग्लिश के अलावा छोड़ के सेम सिलेबस है। तो इस सेम सिलेबस का ही जब आप पढ़ के जा रहे हो तो उसी समय आप इसका भी एग्जाम दे देंगे, बीस पच्चीस दिन का आगे पीछे होगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी। बस जो आप पढ़ रहे हो उसको बहुत शानदार तरीके से पढ़िएगा, इसमें किसी भी प्रकार की कमी नहीं आनी चाहिए। यदि आपकी पढ़ाई में कमी हो गई है तो यूपीपीसीएल भी दिक्कत हो जाती है, बीएसपीएसएल भी दिक्कत हो जाती है, लोको पायलट भी दिक्कत होती है, एनवीएस भी दिक्कत होती है। और यदि आप पढ़ाई बहुत शानदार कर रहे हैं तो आपके सामने इतनी वैकेंसी आई हुई है, एक सीट आप अपनी पक्की निश्चित रूप से कर लेंगे। तो अपनी पढ़ाई में मन लगाइए और पूरा डट कर पढ़िएगा, शानदार तरीके से पढ़िएगा और बेहतरीन तरीके से पढ़िएगा। और आप जो नए विद्यार्थी हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इलेक्ट्रीशियन से संबंधित लगातार क्लासेज इस चैनल पर आपके लिए होती रहती है और हम कोशिश करते हैं कि आपकी क्लास पूरी रेगुलर रूप से रहे और लगभग क्लास आपकी मैं खुद लेता हूं इलेक्ट्रीशियन से संबंधित, आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आती है।
और कौटिल्य क्लासेज की ऐप के अंतर्गत ऑनलाइन कोर्स हो, चाहे टेस्ट सीरीज हो, और चाहे आपको किसी भी प्रकार के कोर्स की पीडीएफ चाहिए या आपको कोई बुक्स चाहिए, उन सभी के लिए हम पूर्ण तत्परता के साथ आपके लगे रहते हैं ताकि आप जो मंजिल पाना चाहते हो निश्चित रूप से प्राप्त कर सकें। मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन के साथ। धन्यवाद। Thank you.